नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार में 2 अक्टूबर को एक नई पार्टी का जन्म होने जा रहा है, उदय होने जा रहा है और ये पार्टी गांधी के सपनों को साकार करने का दावा कर रही है। नाम गांधी का जन सुराज के आधार पे जन सुराज होगा और इसके मुखिया फिलहाल prashant kishor होंगे। कहा जा रहा है कि इसको लेकर के बड़ी तैयारी चल रही है और आने वाले दिनों में जन सुराज बिहार के तमाम राजनीतिक दलों को पटखनी देने की तैयारी कर ली है और बिहार में सब कुछ बदला बदला नजर आएगा। क्या कुछ होगा, हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट arun pandey जी हैं, आइए इनसे समझते हैं। सर, जिस तरह से 2 अक्टूबर को prashant kishor जी की पार्टी जन सुराज का गठन होने जा रहा है, क्या कुछ होगा इस पार्टी में?
देखिए, अभी आपने प्रारंभिक चर्चा में कोई बड़ा महत्वपूर्ण बात कह दिया आपने। एक तो आपने कह दिया कि भाई जन सुराज तो सचमुच में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का ही नारा था, सपना था जन सुराज, माने वैसा राज जहां जनता का, जनता की भागीदारी हो, तभी ना जन सुराज होगा।
जी। हम्म, जन सुराज। हम्म,
अब वो नाम तो बहुत सा जन सुराज अभी तक अभियान था बिहार में, पिछले दो साल से जो चुनावी रणनीतिकार के रूप में जिनकी पहचान है, न सिर्फ बिहार में nitish kumar के लिए बल्कि कई राज्यों में कांग्रेस पार्टी, सपा, तृणमूल कांग्रेस, साउथ की भी पार्टियां, ऐसे पार्टियों के लिए चुनावी रणनीतिकार रहे हैं और इनकी चुनावी रणनीति से पार्टी सत्ता में आई है। ये है पहचान prashant kishor की। बिहार के ही रहने वाले हैं, बक्सर जिला के रहने वाले हैं, जिसको आप कहते हैं कि वीर कुंवर सिंह की भूमि है।
हम्म, हम्म,
और वो prashant kishor दो अक्टूबर को उन्हें ठानी की नई पार्टी बनाएंगे। पार्टी तो बनी है, लॉन्च करने जा रहे हैं।
हम्म,
और यहीं पटना के वेटनरी कॉलेज मैदान में जो एयरपोर्ट के समीप है, वहाँ उनकी पार्टी की मीटिंग होगी। उसमें राज्य भर से कोई उनके पाँच लाख संस्थापक सदस्य जो पार्टी के पदाधिकारी बन चुके हैं, प्रखंड, पंचायत, जिला स्तर पर, ऐसे सारे लोगों को उन्होंने आमंत्रित किया है।
हम्म,
और भी एक करोड़ सदस्य बनाए हैं, ये दावा है उनका। ऐसे लोग भी आएंगे तो वो पार्टी का यहाँ स्थापना कार्यक्रम है। और prashant kishor जो गांधी जी का सपना एक उसमें ही जोड़ना पहले ही जरूरी हो गया कि prashant kishor ने सत्ता में आने से पहले एक बड़ी घोषणा कर दी है बिहार के लिए।
जी जी। हम्म, हम्म,
nitish kumar ने यहाँ दो हज़ार सोलह से पूर्ण शराबबंदी लागू कर रखी है। prashant kishor ने कहा है कि ज्यों ही जन सुराज पार्टी कि सरकार बनी, हम इस शराबबंदी को ख़त्म कर लेंगे। उनका कहना है कि शराबबंदी है कहाँ, ये शराबबंदी है नहीं।
बिल्कुल। लेकिन लेकिन सर मैं ये जानना चाहता हूँ कि आ, ये पार्टी का जब गठन होगा दो अक्टूबर को, तो इस पार्टी में दूसरी पार्टियों से अलग क्या होगा, मैं ये जान।
तो हाँ, यही तो यही यही मैं कहने जा रहा था। देखिए, एक बात जो मैंने आपसे कही, कोई ऐसी पार्टी जो लॉन्च हो गई, गठन हो गई, बन गई, तो पहले ही उसका संगठन बन चुका है।
हम्म,
मतलब उसका जिला स्तर पर, प्रखंड स्तर पर, पंचायत स्तर पर उसका संगठन ऑलरेडी बन चुका है। अब राज्य स्तर पर पार्टी लॉन्च होने जा रही है।
हम्म, हम्म।
तो एक तो है संगठन पहले, उसके वर्कर पहले, संस्थापक सदस्य पहले, अब पार्टी लॉन्च होगी और पार्टी का पहला अध्यक्ष वहाँ घोषित होगा कि फला व्यक्ति पार्टी का अध्यक्ष, जो prashant kishor ने घोषणा की है कि उनकी पार्टी का अध्यक्ष पहला दलित होगा, फिर दलित के बाद अल्पसंख्यक होगा। उन्होंने कहा कि समाज के सभी वर्गों की भागीदारी होगी, नेतृत्व हम देने जा रहे हैं। तो अभी तो सबसे अधिक जो दलित समाज बड़ा वंचित रहा है, उसको लोग जो सम्मान मिलना चाहिए था नहीं मिला है, तो हम दलित से शुरू करेंगे।
जी, ये ये ठीक है सर, ये ठीक है कि अध्यक्ष होगा और ये तमाम बातें वो कह रहे हैं, और लेकिन ज़्यादातर जो राजनीतिक पार्टियां हैं बिहार की, वो कह रहे हैं कि prashant kishor जो है वो फूके हुए कारतूस को जमा कर रहे हैं, मतलब ऐसे नेताओं की फौज जमा कर रहे हैं जो महत्वहीन हो चुके हैं, जिनका कोई जनाधार नहीं है।
एक हाँ, देखिए, prashant kishor की पार्टी को जिन लोगों ने बहुत नज़दीक से नहीं समझा है, जो उनकी चुनावी रणनीति है, अब तो ये चुनावी चुनाव के मैदान में कूद रहे हैं एक नए प्लेयर के रूप में। ऐसे पार्टी वो घिसे पीटे नाम बदनाम ऐसे लोगों को नहीं जोड़ रहे हैं, वो आप जान लीजिए।
हम्म, हम्म।
वो ऐसे लोगों को जोड़ रहे हैं जो अब तक चुनावी राजनीति, दलीय राजनीति से वास्ता नहीं रखा है। आप देखिए, बिहार में तीन दशक में तो यहाँ लालू जी और nitish kumar, ये दोनों की सत्ता रही है। एक तो ऐसे लोग से उब चुके भी लोग हैं, समर्थक भी हैं, तो उब चुके भी लोग हैं।
जी जी। हम्म, हम्म।
अब ऐसे लोग जो बदलाव चाहते हैं, जो पिछड़ा बिहार को विकसित बिहार के रूप में देखना चाहते हैं, दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित बिहार का सपना देखते हैं। जैसे प्रधानमंत्री ने कहा है कि दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत होगा, prashant kishor उसी तर्ज पर विकसित बिहार का सपना है उनका। और वो तो कह रहे हैं कि पार्टी मेरी लॉन्च होगी, हम सत्ता में आएंगे। अब सत्ता में आने के बाद सरकार का क्या एजेंडा होगा, कुछ प्रमुख एजेंडा की भी घोषणा उन्होंने कर दी है। तो दूसरी पार्टी से भिन्न है कि यहाँ तो जात न पहले है, हर पार्टी में हर पार्टी का नेता किसी जात का है और उस जाति को गोलबंद करके उसके आधार पर वो वोट के चुनावी मैदान में जाता है। prashant kishor जाति गौण है, वहाँ व्यक्ति ऊपर है।
हम्म।
अब आप एक पत्रकार हैं, आपको पार्टी से मतलब नहीं है। अब आपके जैसे लोगों को मिला रहे हैं, कोई इंजीनियर है, हाँ अधिकारी भी कोई है, कोई साइंटिस्ट है, कोई जज रहा है, कोई वकील रहा है, कोई किसी इलाके में कोई अच्छा अच्छा जॉब जो अच्छा पैकेज पर था, ऐसे लोग भी उससे जुट रहे हैं।
अब ये जो बात आपने कही कि जो घिसे पीटे लोग, पार्टी दल के लोग जो आ रहे हैं ना, अभी मैसेजिंग भर के लिए रणनीति है उनकी। वो पार्टी में ना उनको कोई नेतृत्व में पद मिलने जा रहा है और ना उनकी मीटिंग में उनको वो प्रमुखता मिलती है कि अब फलाना नेताजी आ गए हैं तो वो अब भाषण पिलाएंगे। ये prashant kishor की पार्टी में कोई रणनीति आपने देखा पूर्व केंद्रीय मंत्री देवेंद्र प्रसाद यादव ज्वाइन किए, किस मीटिंग में देखा आपने?
वो वो मेरी बात हो रही थी सर कि एक नेता जो है जन सुराज में जो है वो उनकी सदस्यता लेने गए थे और उन्होंने देखा कि भाई जो आप बात कहे कि किसी को भाषण देने का मौका नहीं दिया जाता, इससे वो नाराज़ होकर चले आए और उन्होंने कहा कि ये उनका आरोप था ऐसा कि ये सिर्फ खुद को ने, नेता प्रोजेक्ट कर रहे हैं, दूसरे को नेता उभरने का मौका नहीं देना चाहिए।
हाँ। अब लीजिए, वो तो जो नेता गया था वो पहले से नेता था, जो उसने अच्छी और अच्छा नाम बुरा नाम कमा कर गया था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो prashant kishor तो ऐसे ही लोग से परहेज ही कर रहे हैं।
हम्म,
वो ऐसे लोग को समाज में ले जाना चाहते हैं जिसकी दूसरी पृष्ठभूमि हो, जो शिक्षाविद हो, जो वकील हो, कोई न्यायपालिका से जुड़ा व्यक्ति हो, इवन नौकरशाही में भी रहा हो लेकिन बदनाम नहीं रहा हो। संभव हो कुछ ऐसे लोग भी अभी, ये prashant kishor की कही बात मैं कर रहा हूँ अपनी ओर से, कोई prashant kishor जी को मैं तो उनके कई अप्रोच से अपना अपनी राय बता बताइए ना।
हम्म, जी जी जी। हम्म,
आपने प्रारंभ ही मैंने कहा गांधी के का जो सपना है आप बता रहे हैं उसको पूरा करने के लिए जन सुराज नाम दे दिया, अवसराबंदी वो।
हम्म। और उन्होंने अपनी पार्टी की जो ये पदयात्रा शुरू की थी वो बिहार के चंपारण में भीतर हरवा से की थी, तो इस पे मतलब उनका गांधी का मतलब वो पहले से ही फॉलो कर रहे हैं।
हाँ। देखिए, गांधी बिहार में ही आकर उसी भीतहरवा आश्रम से जब उन्होंने शुरू किया नमक आंदोलन ना, या वहाँ नीलहों के खिलाफ, नीलहों के खिलाफ किया था, तो यहीं से गांधी महात्मा गांधी हो गए थे।
नी, नील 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 जी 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 जी।
क्या वो भीतहरा आश्रम सचमुच में वो यहाँ एक तरह से कहिए कि देवस्थल हो गया है। सारी पार्टियाँ, बहुत सारी पार्टियाँ अपनी यात्रा शुरू करती है और उसके नेता वहीं से शुरू करते हैं। तो राष्ट्रपिता तो राष्ट्रपिता हैं, उनके उस कर्मभूमि से जाकर नमन करना तो अच्छी बात है, लेकिन हम राष्ट्रपिता के आदर्श पर उनके कहे मार्ग का अनुसरण कितना करते हैं वो सबसे बड़ी सादगी उनकी सबसे बड़ी बात थी। गांधी को तो लोगों ने देखा।
लेकिन सर लेकिन सर आपने कहा सादगी, तो सादगी तो prashant kishor जी में है नहीं।
हाँ।
वो करोड़ों की गाड़ी से घूमते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, टाई और पैंट्स भी पहनते हैं, जीन्स भी पहनते हैं और नेता <laughs> और दूसरी बात जी जी।
नहीं कहाँ था, देखिए ना, बता रहे हैं आपको, देखिए देखिए वो हम ये पहनते हैं लेकिन हमें विचार होना, मन की सादगी और समाज में उस तरह से मैसेज देना, ये बड़ी बात होती है।
हम्म हम्म
कोई सब महात्मा गांधी नहीं हो सकता है, लेकिन महात्मा गांधी के आदर्श विचार को अपनाने में क्या बुराई है।
बिल्कुल। हम्म हम्म
जो कोई अच्छा राह, अच्छी राह बताया है, हमको उसको अनुसरण करने में क्या दिक्कत है।
बिल, बिल्कुल सर।
आगे मैं ये बात कह रहा था, अब ये prashant kishor की पार्टी जो लॉन्च होगी ना, जो एक तो मैंने आपसे बताया कि कितना राजनीतिक दलों से भिन्न होगा, वो सभी दल के राजनीतिक कार्यकर्ता नेता को बटोरने में नहीं लगे हैं।
हम्म हम्म हम्म
उनकी जो मेमोरी ली है ना, वो सब एक अलग सपना देखने वाले लोग हैं, जो पूरी राजनीतिक व्यवस्था से ऊब चुके लोग हैं, तो इसलिए भिन्न होगी।
जी बिल्कुल।
और जो अभी देख रहे हैं, जो लोग शामिल हुए हैं, वो सबको निराशा हाथ लगी। बहुत लोग उनके सांचे में फिट नहीं बैठते हैं। आने दीजिए, पार्टी लॉन्च होगी, सभी दो सौ तैंतालीस सीट आप बताइए ना, लालू प्रसाद और nitish kumar दो सौ, सभी दो सौ तैंतालीस सीट अकेले लड़े क्या? एक संयुक्त बिहार था तब भी दोनों भाई में कोई नहीं लड़े थे। राजनीति तो लालू प्रसाद जब चीफ मिनिस्टर बने उसके बाद न राज बटा। तो कुल मिला जुला कर मैं ये आपसे कह रहा हूँ कि prashant kishor का जो ताना बाना है ना राजनीतिक दल, और ये दोनों, अब लालू जी नब्बे में पहली बार सीएम बने तब से राजनीति की एक दूरी है।
नहीं बिल्कुल सर, वो राजनीति की धुरी हैं और तमाम चीज़ें जो है prashant kishor अलग कर रहे हैं। आखिरी सवाल आपसे मेरा है और छोटा में जवाब दीजिएगा सर, कि जो लोग आरोप लगा रहे हैं कि prashant kishor खुद को मुख्यमंत्री के तौर पे प्रोजेक्ट बन कर रहे हैं और मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं बिहार का, आपने कहा कि वो किसी को मतलब ऐसे व्यक्ति को आगे नहीं बढ़ने देंगे जो थोड़ा सा भी गलत हो, तो क्या जिस तरह से वो दलित, पिछड़े और अल्पसंख्यक की बात कर रहे हैं, भागीदारी की बात, तो मुख्यमंत्री वो खुद बनेंगे या किसी और को बनाएंगे?
देखिए, वो मुख्यमंत्री बनेंगे नहीं, उनके वही मन में हम नहीं की बात की है। वो कह तो यही रहे हैं कि मुख्यमंत्री हम नहीं बने, लेकिन वो साधु सन्यासी हैं, इतनी बड़ी पूंजी लगा करके ताना वाना वो चला रहे हैं, और सारे उनके लोग कहे कि नहीं आपके बगैर अब बिहार ही नहीं चलेगा। मेरी पार्टी ने आप देखा अभी दिल्ली में इस्तीफा दे दिया अरविंद केजरीवाल ने, तो जो वहाँ की नई सीएम क्या किया उन्होंने, एक कुर्सी रख दी है।
जी जी जी
और वही देखिए, वो जब राम गए थे वनवास तो वहाँ भरत जी ने क्या किया था।
जी
अच्छा, तो खराऊ राजनीति चलती है ना संस्कृति, अब बन गए अभी देखिए ना, अब बताते हैं वो खूब वो स्थिति नहीं है।
जी जी हम्म हम्म
लेकिन अभी खड़गे साहब हैं ना, अध्यक्ष बन गए और वो सब कुछ कौन तय करता है।
हम्म हम्म, राहुल सोनी बिल्कुल
तो prashant kishor जिस पार्टी के प्रणेता हैं, सूत्रधार हैं, उस पार्टी वही, अभी इसमें पदधारक कुछ नहीं रहेंगे, सूत्रधार रहेंगे। लेकिन कल वही स्थिति आ जाएगी जो आपने परिकल्पना की है, तो मुख्यमंत्री वो नहीं बनेंगे, भले अभी कह रहे हैं। मैंने तो आपसे कहा कोई साधु सन्यासी हैं।
जी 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 जी। तो prashant kishor ये भले ही अभी मुख्यमंत्री नहीं बनने की बात कर रहे हों, लेकिन वो साधु सन्यासी नहीं हैं, पार्टी के प्रणेता हैं, सूत्रधार हैं। ऐसे में पार्टी की जिम्मेदारी संभालने की जब बात आएगी सामने तो बिल्कुल वे इससे पीछे नहीं हटेंगे। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पे subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव ज़रूर दें। धन्यवाद।